नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
pm modi ने भारत रत्न और पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को दी श्रद्धांजलि, आज होगा अंतिम संस्कार। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को श्रद्धांजलि दी है। pm modi ने 10 राजाजी मार्ग पर स्थित उनके आवास पर जाकर श्रद्धांजलि दी और शोक संतप्त परिवार के प्रति अपनी गहरी संवेदना व्यक्त की। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के निधन पर देश में उनके सम्मान में सात दिवसीय राजकीय शोक घोषित किया गया है। दिल्ली के लोधी शमशान घाट पर आज दोपहर ढाई बजे उनका दाह संस्कार किया जाएगा। चौरासी वर्षीय कांग्रेस के दिग्गज नेता प्रणब मुखर्जी को 10 अगस्त को अस्पताल में एक सर्जरी के लिए भर्ती कराया गया था। ब्रेन सर्जरी के बाद से ही उनकी हालत गंभीर हो गई थी। कई दिनों तक जिंदगी से लड़ाई लड़ने के बाद पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का सोमवार की शाम दिल्ली के सेना के रिसर्च एंड रेफरल अस्पताल में निधन हो गया है। महीने के शुरुआती दिनों में इस बीमारी के उनहत्तर हज़ार नौ सौ इक्कीस मामलों की हुई पुष्टि, महाराष्ट्र में सबसे अधिक एक्टिव केस। जी हां, भारत में इस बीमारी की विकरालता बढ़ रही है। तमाम सावधानियों के बावजूद इस बीमारी का फैलाव थमने का नाम नहीं ले रहा है। देश में लगातार पाँच दिनों तक पचहत्तर हज़ार से अधिक नए मामले सामने आने के बाद पिछले 24 घंटों में संक्रमितों की संख्या में अपेक्षाकृत कमी आई है और यह सत्तर हज़ार से थोड़ा नीचे आ गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी किए गए ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटों में इस बीमारी के संक्रमण के उनहत्तर हज़ार नौ सौ इक्कीस नए मामलों के साथ संक्रमितों का आंकड़ा छत्तीस लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ सड़सठ हो गया है। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटों के दौरान पैंसठ हज़ार इक्यासी मरीज स्वस्थ हुए हैं, जिससे इस बीमारी से मुक्ति पाने वाले लोगों की संख्या अट्ठाईस लाख उनचालीस हज़ार आठ सौ तिरासी हो गई है। प्रणब मुखर्जी के निधन पर देश में सात दिनों का राजकीय शोक, राष्ट्रपति भवन और संसद में आधा झुका रहेगा तिरंगा। जी हां, देश के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का सोमवार की शाम को निधन हो गया। दरअसल उनके निधन से पूरे देश में शोक की लहर है। प्रणब मुखर्जी का 10 अगस्त से राजधानी दिल्ली के आर्मी रिसर्च एंड रेफरल अस्पताल में इलाज चल रहा था। केंद्र की modi सरकार ने उनके निधन के बाद देश में 6 सितंबर तक भारत के राजकीय शोक की घोषणा की है। इस दौरान राष्ट्रपति भवन और संसद में देश का तिरंगा झुका रहेगा। आपको बता दें कि इस बीमारी से संक्रमित पाए जाने के बाद उनका राजधानी दिल्ली के आर्मी अस्पताल में इलाज चल रहा है। भारत रत्न और पूर्व राष्ट्रपति का निधन फेफड़े में संक्रमण के कारण हुआ है। उनके गुर्दे भी सही से काम नहीं कर रहे थे। आपको बता दें कि देश के राजकीय शोक के कारण सभी सरकारी दफ्तरों को बंद रखा जाएगा। साथ ही विधानसभा, सचिवालय सहित अहम कार्यालयों में भारत का तिरंगा आधा झुका रहेगा। साथ ही देश के बाहर जो भी दूतावास और हाई कमीशन में भी वहां पर भी राष्ट्रीय ध्वज को झुकाए रखा जाएगा।
महाराष्ट्र सरकार ने 30 सितंबर तक बढ़ाया लॉकडाउन, होटलों को खोलने की मिली इजाज़त, फिलहाल नहीं चलेगी वहां मेट्रो। जी हां, इस बढ़ती बीमारी के बीच महाराष्ट्र सरकार ने 1 सितंबर से शुरू हो रहे अनलॉक 4 के साथ राज्य में लॉकडाउन को 30 सितंबर तक बढ़ा दिया है। आपको बता दें कि राज्य सरकार के इसके लिए गाइडलाइन भी जारी की है। राज्य में अनलॉक की प्रक्रिया को मिशन बिगिन ओपन का नाम दिया गया है। नए नियमों के तहत राज्य में कई रियायतें दी गई हैं। होटलों को पूरी तरह खोलने की इजाज़त दी गई है। हालांकि इसके लिए मानक संचालन प्रक्रिया यानी एसओपी का पालन करना होगा। राज्य में फिलहाल मेट्रो सेवाएं शुरू नहीं की जाएंगी। दफ्तरों को 30% क्षमता के साथ खोलने की इजाज़त है। राज्य में स्कूल, कॉलेज, शिक्षण और कोचिंग संस्थान 30 सितंबर तक बंद रहेंगे। इस दौरान ऑनलाइन क्लासेस जारी रहेंगी। Cinema hall, mall, swimming pool, entertainment पार्कों को फिलहाल खोलने की इजाज़त नहीं दी गई है। फेसबुक हेट स्पीच मामले में राहुल गांधी ने कहा, तुरंत जांच हो, दोषियों पर कार्रवाई की जाए। जी हां, फेसबुक हेट स्पीच को लेकर पैदा हुए विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के नए खुलासे के बाद कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने फेसबुक और व्हाट्सएप के खिलाफ एक्शन लेने की मांग की है। राहुल गांधी ने कहा कि इस मामले की फौरन जांच होनी चाहिए और जब वह दोषी मिलते हैं तो फिर उन पर कार्रवाई की जानी चाहिए। केरल के वायनाड लोकसभा सीट से सांसद राहुल गांधी ने कहा कि वैश्विक मीडिया ने भारत के लोकतंत्र और सामाजिक सद्भाव पर फेसबुक और व्हाट्सएप के हमले को पूरी तरह से उजागर किया है। हमारे देश के मामलों में किसी को भी, यहां तक कि विदेशी कंपनी को भी दखल देने की इजाज़त नहीं है। फौरन जांच करनी चाहिए और।